हेलो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वेन डायग्राम्स। वेन डायग्राम्स में क्या है कि जो यूनिवर्सल सेट होता है ना, उसे हम एक रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट करते हैं और यूनिवर्सल सेट के जितने सबसेट्स होते हैं उनको हम सर्कल से रिप्रेजेंट करते हैं। यूनिवर्सल सेट आपको पता होगा, यूनिवर्सल सेट हम किसे बोलते हैं? The super set of every set in a given context. किसी गिवन कॉन्टेक्स्ट में या किसी गिवन क्वेश्चन में जितने भी सुपर सेट, सॉरी, जितने भी सेट्स होते हैं ना, उन सारे सेट्स के सुपर सेट को हम क्या बोलते हैं? यूनिवर्सल सेट बोलते हैं। तो वेन डायग्राम में हम क्या करेंगे कि जो हमारा यूनिवर्सल सेट होगा उसे हम एक रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट करेंगे और यूनिवर्सल सेट्स के जितने भी सबसेट्स होंगे उसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे? सर्कल से। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखा है, the universal set S is represented by a rectangular region an element of a set A is represented by a point within the circle which represent A. मतलब क्या बोल रहा है कि यूनिवर्सल सेट को सबसे पहले रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट करेंगे, सेट ए को। ये जो हमारा ए सेट है, ये ऑब्वियस सी बात है, ये यूनिवर्सल सेट एस का सबसेट होगा। क्यों? Because S जो है ना हमारा वो सुपर सेट है, तो ये जो कैपिटल ए सेट है ये क्या होगा, एस का सबसेट होगा। तो यूनिवर्सल सेट को हमने रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट किया, ए को ये कैपिटल ए सेट को हमने सर्कल से रिप्रेजेंट किया, और ए के जो एलिमेंट होंगे ना, सेट ए के जो एलिमेंट होंगे वो सेट ए के अंदर होंगे। ठीक है, और सेट ए के एलिमेंट्स को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे? पॉइंट से। मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ पे हम वेन डायग्राम में हम क्या कर रहे हैं कि हम सेट क्या का डायग्राम, डायग्राम बना रहे हैं, या फिर तुम ऐसे बोलो कि उसे हम डायग्राम के थ्रू सेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जैसे यूनिवर्सल सेट को हमने क्या बोल दिया, कैपिटल एस रेक्टेंगल बोल दिया, सेट ए ले लिया हमने और सेट बी ले लिया, तो सेट ए सेट बी ये यूनिवर्सल सेट का सबसेट है। तो सबसेट को हम लोग, हम लोग किससे रिप्रेजेंट करेंगे? सर्कल से रिप्रेजेंट करेंगे। अब तुम यहाँ पे क्या देखो कि ये एक हमने रेक्टेंगल बनाया, ये रेक्टेंगल किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? यूनिवर्सल सेट को। यहाँ पे एक हमने सर्कल बनाया, इस सर्कल को हमने क्या बोल दिया? सेट ए। यहाँ पे भी हमने एक सर्कल बनाया, इस सर्कल को हमने क्या बोल दिया? Set B. अब तुम देखो कि इस सर्कल को देखो, इस बी सर्कल को भी भूल जाओ, सिर्फ ए सर्कल को देखो, तो ए जो सर्कल है ना ये इस रेक्टेंगल के अंदर है। तो ये अंदर होने का क्या मतलब हुआ कि ए सेट के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो यूनिवर्सल सेट में भी लाई कर रहे हैं, मतलब ए सेट के सारे एलिमेंट्स सेट एस के भी एलिमेंट हैं। ठीक है, तो अगर ऐसा है तो ए सेट को हमने क्या किया, इस रेक्टेंगल के अंदर बना दिया। फिर यहाँ पे ये जो बी सेट है, ये बी सेट भी सेट एस के, मतलब क्या हुआ कि इस रेक्टेंगल के अंदर है। इसका क्या मतलब हुआ कि जो बी सेट है वो भी सेट एस का सबसेट है। ठीक है, तभी सबसेट है, तभी ये बी सेट इसके अंदर है, सेट इस रेक्टेंगल के अंदर है। इसका क्या मतलब हुआ कि बी सेट के सारे एलिमेंट सेट एस के अंदर है, या फिर तुम ऐसे बोल सकते हो कि every element of set B is the element of set S. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है कि सेट ए जो है ना और सेट बी ये आपस में ओवरलैप कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे इतने रीजन में देखो, इस रीजन में ये जो रीजन है ना यहाँ पे, इस रीजन में ये ओवरलैपिंग है, यहाँ से यहाँ तक ओवरलैपिंग है। तो ओवरलैपिंग का क्या मतलब हुआ कि इस रीजन में, ये जो ओवरलैपिंग रीजन है, इस रीजन में अगर कोई एलिमेंट आएगा तो वो एलिमेंट सेट ए में भी प्रेजेंट होगा। क्यों? Because वो सेट ए के रीजन में भी आ रहा है। और इस एलिमेंट, इस रीजन में अगर कोई एलिमेंट होगा तो वो सेट बी में भी प्रेजेंट होगा। क्यों? क्योंकि ये सेट बी के रीजन में भी आ रहा है, ठीक है। और वो एलिमेंट सेट एस में भी होगा। क्यों? Because सेट ए और सेट बी खुद सेट एस के अंदर है, मतलब रेक्टेंगल के अंदर है। तो सेट ए और सेट बी रेक्टेंगल के अंदर है, इसका क्या मतलब हुआ कि सेट ए के सारे एलिमेंट रेक्टेंगल के अंदर है। इसका क्या मतलब हुआ कि सेट ए जो है वो एस का सबसेट है। फिर क्या मैंने बोला कि सेट बी भी क्या है हमारा, एस का सबसेट है। तो यहाँ पे मैंने क्या बोला कि ए सेट और बी सेट ये कैपिटल एस सेट का सबसेट है, जो ऑब्वियस सी बात है। क्यों? Because ए और बी एस का सबसेट होगा, because S is the universal set, ठीक है। उसके बाद हमने क्या बोला कि ए सेट और बी सेट जो है ना ये ओवरलैप कर रहा है, इतने रीजन पे ओवरलैपिंग है। इसका क्या मतलब है कि इस रीजन में कोई एलिमेंट आया तो वो ए में भी प्रेजेंट है, बी में भी प्रेजेंट है, तो दोनों के इंटरसेक्शन में भी प्रेजेंट है। इसका क्या मतलब है कि ए सेट और बी सेट का जब तुम इंटरसेक्शन लोगे ना, इंटरसेक्शन ऑलरेडी बता रखा है मैंने बेसिक मैथमेटिक्स में, इंटरसेक्शन लोगे तो वो एक नल सेट नहीं मिलेगा। क्यों? Because इस, इस रीजन में कोई एलिमेंट होगा तो वो ए में भी प्रेजेंट होगा, बी में भी प्रेजेंट होगा, तो A intersection B is not a null set, ठीक है। कोई ना कोई आ जाएगा एलिमेंट जो ए और बी दोनों में प्रेजेंट हो। अब इसी वेन डायग्राम पे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। इसका थर्ड पॉइंट क्या है कि ए सेट जो है ना वो बी सेट का सबसेट नहीं है। क्यों नहीं है? Because अगर ए सेट बी सेट का सबसेट होता तो ये जो पूरा सेट ए है ना ये सेट बी के अंदर होता। अगर सेट ए सेट बी के अंदर होता तो हम क्या बोलते हैं, सेट ए का के सारे एलिमेंट सेट बी में प्रेजेंट है, तो फिर ए सेट बी सेट का सबसेट हो जाता। यहाँ पे क्या बोला, बी सेट भी ए का सबसेट नहीं है। क्यों? Because अगर बी सेट ए का सबसेट होता तो फिर सेट बी सेट ए के अंदर होता, ठीक है। बट हम यहाँ क्या देख रहे हैं कि सेट ए जो है वो कंप्लीटली सेट बी के अंदर नहीं है। इसका मतलब क्या है कि इस रीजन में देखो, यहाँ पे इस रीजन में कोई एलिमेंट आएगा तो वो सेट ए में तो होगा बट बी में नहीं होगा। और सबसेट के लिए हमें क्या चाहिए कि सेट ए के सारे एलिमेंट सेट बी में चाहिए। बट मान लो कि इस रीजन में यहाँ पे कोई एलिमेंट आया, वो ए में प्रेजेंट है बट बी में नहीं प्रेजेंट है, तो इसका मतलब ए बी का सबसेट नहीं है। यहाँ पे अगर कोई एलिमेंट आया तो वो बी में प्रेजेंट है बट ए में प्रेजेंट नहीं है, तो इसका क्या मतलब हुआ, बी भी ए का सबसेट नहीं है।
बट ए सेट जो है ये पूरा सेट किसके अंदर है, एस सेट के अंदर है। इसका मतलब ए के किसी भी रीजन पे कोई भी पॉइंट उठा लो वो सेट एस के भी अंदर है, मतलब इस रेक्टेंगल के अंदर है, तो ए सेट क्या हो जाएगा, इस एस सेट का सबसेट हो जाएगा। फिर बी के किसी भी रीजन में, चाहे तो तुम इस रीजन में उठा लो, चाहे कहीं भी बी के रीजन में कोई भी एलिमेंट उठा लो, वो फिर इस रेक्टेंगल के अंदर है, तो बी क्या होगा, एस सेट का सबसेट होगा। और ये बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है कि अगर हमने किसी सेट को यूनिवर्सल सेट बोल दिया, जैसे यहाँ पे हमने यूनिवर्सल सेट क्या बोला है, एस को बोला है, तो उसके बाद जितने भी सेट्स लिखे हुए हैं ए बी सी डी, जितने भी मैं सेट्स लिख दूं वो सारे सेट्स यूनिवर्सल सेट के सबसेट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या मैंने बोला, ए और बी सबसेट हुआ कैपिटल सेट एस का, ए और बी का इंटरसेक्शन लोगे तो वो फाई नहीं होगा, क्यों, बिकॉज ए और बी आपस में ओवरलैप कर रहा है, तो ओवरलैपिंग रीजन में, इस रीजन में अगर कोई एलिमेंट आएगा तो वो सेट ए में भी प्रेजेंट होगा, बी में भी प्रेजेंट होगा। इसका मतलब कि ए और बी का इंटरसेक्शन नल सेट नहीं है। और फिर मैंने क्या बोला, ए सेट बी सेट का सबसेट नहीं है, क्यों, because A set B set के अंदर कंप्लीटली लाई नहीं कर रहा है। और बी सेट भी ए सेट का सबसेट नहीं है, क्यों, because B set A set के अंदर कंप्लीटली लाई नहीं कर रहा है। यहाँ ए बी का सबसेट नहीं है बिकॉज ए बी के अंदर नहीं है, बी ए का सबसेट नहीं है बिकॉज बी ए के अंदर नहीं है, ठीक है। तो ये वाला जो डायग्राम है हमारा, इसको हमने फर्स्ट ए पार्ट बोल दिया, ए डायग्राम, ये क्लियर हो गया। इसे हमने बी बोल दिया, इसे हमने सी बोल दिया, इसे हमने डी बोल दिया, ठीक है। अब आ जाओ बच्चों बी पार्ट में। बी पार्ट में क्या है कि जो हमारा ये ए सेट है ना, बी सेट है, ये दोनों अलग अलग लिखा हुआ है, डिसजॉइंट है। मतलब क्या है कि ए और बी के बीच में कोई भी ओवरलैपिंग रीजन नहीं है। तो ओवरलैपिंग रीजन नहीं है, इसका मतलब क्या है, सेट ए का कोई भी एलिमेंट सेट बी में प्रेजेंट नहीं है और सेट बी का कोई भी एलिमेंट सेट ए में प्रेजेंट नहीं है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि सेट ए और सेट बी के बीच में कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं ए और बी का इंटरसेक्शन लूं तो वो एक नल सेट मिलेगा। और ए सेट और बी सेट ये क्या होगा, एस सेट का सबसेट होगा। ये तो ऑब्वियस सी बात है, बिकॉज एस को यूनिवर्सल सेट बोल दिया तो उस एस के बाद हमने जितने भी सेट लिखने हैं वो सारे सेट क्या हो जाएंगे, एस के सबसेट हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या बोला, A is not the subset of B, क्यों, because A set B set के अंदर नहीं है। B is not the subset of A, क्यों, because B set A set के अंदर नहीं है। और इन दोनों का इंटरसेक्शन क्या है, फाई। इस सिचुएशन को हम क्या बोलते हैं, डिसजॉइंट सेट्स। मतलब क्या मैं बोलूंगा, A set and B set are disjoint set, मतलब अलग अलग सेट है। और इस सिचुएशन को हम क्या बोलते हैं, A and B are joint set. Joint set जब भी होगा तो उसके बीच का इंटरसेक्शन नल सेट नहीं होगा, और डिसजॉइंट सेट जब भी होगा तो उसके बीच का इंटरसेक्शन नल सेट होगा। इसको आप समझो।
अब बच्चों आ जाओ सी पार्ट में। सी पार्ट में क्या है कि ये जो बी सेट है ना, बी सेट, ये ए सेट के अंदर लाई कर रहा है। तो इसका क्या मतलब हो गया कि बी सेट के सारे एलिमेंट ए में प्रेजेंट है। इसका क्या मतलब हो गया कि बी ए का सबसेट हो गया, ठीक है। बी एस का भी सबसेट है, ए एस का भी सबसेट है, बट यहाँ बी सेट ए सेट का भी सबसेट हो गया। क्यों? Because B set A set के अंदर लाई कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पहले पॉइंट में क्या बोला, ए और बी एस सेट का सबसेट होगा, ठीक है। क्यों? Because S is the universal set. दूसरे में मैंने, मैंने क्या बोला कि B set is the subset of A set, but A set is not the subset of B set, because A set है ना बी सेट के अंदर लाई नहीं कर रहा। अगर ए सेट बी सेट के अंदर लाई करता तो फिर ए बी का सबसेट हो जाता, ठीक है ना। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर बी ए के अंदर हो गया तो फिर ए बी के अंदर थोड़े ना हो सकता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ए बी तो ए का सबसेट हो गया, बट ए बी का सबसेट नहीं हुआ। अब अगर मैं इसके इंटरसेक्शन की बात करूं, ये बी लिखा है, अब मैं अगर इसके इंटरसेक्शन की बात करूं, ए इंटरसेक्शन बी लूं, तो तुम देखो क्या कि बी जो सेट है ना वो सेट ए के अंदर है। इसका क्या मतलब है कि बी सेट के सारे एलिमेंट सेट ए में भी प्रेजेंट है। तो अगर मैं इन दोनों सेट का इंटरसेक्शन लूं तो हमें क्या मिलेगा, सेट बी, तो वो सेट बी मिल जाएगा। अगर मैं इन दोनों सेट का यूनियन लूं तो हमें क्या मिलेगा, सेट ए। Because union में हम क्या करते हैं, कॉमन एलिमेंट को एक ही बार लिखते हैं। ये जो बी सेट में, बी सेट में जितने यहाँ पे जो भी एलिमेंट्स आएंगे वो तो ऑलरेडी ए में प्रेजेंट है, ठीक है। तो हमारा ए और यूनियन बी क्या हो जाएगा, A union B, this is A, sorry बच्चों उसको करेक्ट कर लेना पीडीएफ में, ठीक है, video देखोगे ना करेक्ट कर लेना, this is B and this is A, ठीक है, इस ए को करेक्ट कर लेना, ठीक है। तो ये हमारा सी पॉइंट हो गया। अब आज बच्चे आ जाओ डी पॉइंट पे। डी पॉइंट में क्या है कि ये जो बी सेट है ना बी, ये फिर ए सेट के अंदर है, तो इसका क्या मतलब हो गया, बी सेट क्या हो जाएगा, सबसेट हो जाएगा ए सेट का, और B set A set universal set का तो सबसेट होगा ही होगा, ठीक है। तो यहां हमने क्या लिखा, ए सेट और बी सेट सबसेट हो गया इसका। फिर बी क्या हमारा ए का सबसेट है, क्यों, because B जो सेट है वो सेट ए के अंदर है, but A set B set का सबसेट नहीं है, क्यों, because A set B set के अंदर नहीं है, ठीक है। अब अगर मैं बोलूं ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा, तो A intersection B set B होगा। क्यों होगा, because B is the subset of A. B क्या हमारा ए का सबसेट है, तो इसका क्या मतलब है कि बी के सारे एलिमेंट ए में प्रेजेंट है, तो अगर तुम ए इंटरसेक्शन बी लोगे तो हमें बी मिल जाएगा। अगर ए यूनियन बी हमने लिया तो वो ए मिलेगा, क्यों, because B जो है वो ए का सबसेट है, तो जब यूनियन लिखोगे तो उसमें बी को तो एक ही बार लिखोगे, बी के तो सारे एलिमेंट आ जाएंगे। जब तुम ए यूनियन बी लिखोगे तो वो किसके इक्वल होगा, ए के इक्वल होगा, क्यों, because B के तो सारे एलिमेंट ए में प्रेजेंट है, और उसे हम लिखेंगे कितनी बार, एक बार लिखेंगे। तो ए यूनियन बी क्या हो जाएगा, ए।
अब यहाँ पे मैंने क्या बोला है कि जैसे ये पॉइंट लिखा ना यहाँ पे और ये एम लिखा है स्मॉल एम, इसका क्या मतलब है कि ये जो पॉइंट है ना ये सेट के एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये किसके को रिप्रेजेंट कर रहा है? एलिमेंट को। ये हम लोग वेन डायग्राम में क्या करते हैं?